Hello guys, welcome to our channel. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। सो दोस्तों, आज के स्टूडियो में हम बात करेंगे SBI Clerkmains का रिजल्ट कब तक आएगा। सो जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, आज के स्टूडियो में हम दो चीज़ों के बारे में बात करेंगे। पहला, आपका मेंस का एसबीआई क्लर्क का रिजल्ट कब तक आएगा। दूसरा, आपका कट ऑफ कितनी जा सकती है। मैं आपको एक रेंज बताऊंगा, उसी रेंज के बीच में आपकी कट ऑफ जाएगी, ठीक है। तो सब कुछ डिटेल में डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को अपनी मोबाइल स्क्रीन पर मिलता रहे। सो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। सो दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं रिजल्ट की। तो दोस्तों, अगर मैं बोलूँ आपके एक्सपेक्टेड रिजल्ट की डेट क्या है, तो आप ये मान सकते हो कि आपका फ्राइडे तक एसबीआई जो आपका रिजल्ट डिक्लेयर करता है वो फ्राइडे को करता है। सो आपका फ्राइडे को रिज़ल्ट आने के पूरे पूरे चांसेस है। अगर मैं एक डेट बताऊं, पहले मैं एक्सपेक्टेड डेट बताता हूं, ये तो आपका कंफर्म है कि नवंबर मंथ में, इस मंथ में आपका रिज़ल्ट पक्का आ जाना है। इस नवंबर में आपका रिज़ल्ट तो आ जाएगा और ज्वाइनिंग भी आपको बहुत जल्दी मिल जाएगी। तो रिज़ल्ट आने के बाद आप लोगों को ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। I think दस दिन का आपको सफिशिएंट टाइम मिलेगा और दस दिन के अंदर आप लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। अगर मैं आपको एक एक्सपेक्टेड डेट बताऊं कि कौन से डेट पे आपका रिज़ल्ट आ सकता है, तो वो है दोस्तों बीस नवंबर को। तो बीस नवंबर को आपका रिज़ल्ट आ सकता है। पूरे पूरे चांसेस है कि बीस नवंबर तक आपका रिजल्ट आ जाए, नहीं तो नवंबर के इस महीने में आपका रिजल्ट पक्का आ जाएगा। अब हम बात करते हैं कि कट ऑफ एक्सपेक्टेड कितनी जा सकती है। तो दोस्तों, अगर मैं एवरेज लोगों के अटैम्प्ट्स की बात करूं तो जितने एवरेज लोगों के अटैम्प्ट्स है वो 85 से लेकर 90 के बीच में। ये मैं एवरेज बात करूँ, कुछ लोग इससे 90 प्लस भी मिलेंगे, कुछ लोग 85 माइनस भी मिलेंगे। अगर मैं एवरेज ज़्यादा से ज़्यादा जितने मैंने कैंडिडेट से पूछा तो मैक्सिमम लोगों के एवरेज इतने हैं और इतने ये अटैम्प्ट्स हैं। इसमें भी बहुत सारे लोगों के जीए में गलत हुआ है, इंग्लिश में लोगों की एक्यूरेसी तो सबको पता है कंफर्म नहीं होता, गलत हो ही जाते हैं इंग्लिश में। तो ये आपके अटैम्प्ट्स हैं। और अगर मैं कट ऑफ की बात करूँ तो दोस्तों, जो ज़्यादा स्टेट्स, जिन स्टेट्स में हमेशा ज़्यादा कट ऑफ जाती है, जिनकी वैकेंसीज कम है, तो उनकी जो कट ऑफ जा सकती है वो 90 के आसपास जा सकती है। लाइक मैं पंजाब स्टेट की बात करूँ एंड राजस्थान स्टेट की बात करूँ तो इनकी हाई कट ऑफ जा सकती है 90 के आसपास। बाकी स्टेट्स की कट ऑफ आपकी कम ही रहेगी, 85 समथिंग या 85 से भी कम रह सकती है, ठीक है। तो ये था पूरा एनालिसिस। वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करना एंड चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना।